नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरि किशोर और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel kishor tech talk पर। दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप H D F C bank credit card के application status kaise check kar sakte ho। दोस्तों, आपने भी hdfc Bank का credit card अप्लाई किए हैं तो वो अप्रूव हुआ या नहीं हुआ, आपका एप्लीकेशन कौन सा स्टेज पर है अभी, या आपका एप्लीकेशन है वो रद्द हो गया है, ये सब चेक करना चाहते हो तो आपको credit card का application status check करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले अगर आप credit card का application status को चेक करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको गूगल में जाना है अपने फ़ोन के, और यहाँ पर सर्च करना है H D F C bank credit card application status, कुछ इस तरह से लिख के सर्च कर लेना है आपको। उसके बाद यहाँ पर ऊपर में वेबसाइट आएगा leads dot H D F C dot bank dot com. तो ये वाला है एच डी एफ सी का ही ऑफिशियल वेबसाइट है। ऊपर hdfc Bank भी लिखा हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है track your credit card application status. तो दोस्तों, इस वाले पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये पेज ऐसा ओपन होके आएगा, एच डी एफ सी का ही वेबसाइट है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर देना है, जो आपने एच डी एफ सी का credit card अप्लाई करते समय जो मोबाइल का इस्तेमाल किया था। उसके बाद यहाँ पर रेफरेंस नंबर देना है, जो आपका एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर है वो। और उसके बाद यहाँ पर फॉर्म दे, नंबर देना है, एप्लीकेशन फॉर्म नंबर जो फॉर्म पे लिखा होता है, ये ना भी दोगे तो भी चलेगा। इसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ देना है। यहाँ पर जिनके नाम से credit card अप्लाई किए हो, आप अपने नाम से किए होंगे तो आप अपने नाम मतलब अपना डेट ऑफ बर्थ देना। अगर आपने किसी और के नाम से अप्लाई करा है, मम्मी पापा के नाम से, तो उनका डेट ऑफ बर्थ देना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है कैप्चा, वो इसमें फिल करना है। उसके बाद आप यहाँ सबमिट पर क्लिक करोगे तो आपका जो है आपका credit card का जो स्टेटस है वो दिखा देगा, एप्लीकेशन एप्लीकेशन का स्टेटस है वो दिखा देगा। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है तो मैं डाल लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको डालना है एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर, तो वो मैं डाल लेता हूँ। तो एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर डाल लिया है। एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर आपको जब आप credit card अप्लाई करते हो तो लास्ट में जब आपका फॉर्म सबमिट हो जाता है तो आपको दिख जाता है कि your application has been submitted और आपका रेफरेंस नंबर ये है। और उसके बाद ईमेल के थ्रू भी आपको मिल जाता है। उसके बाद आपको मैसेज भी आ जाता है मोबाइल पर कि आपका एप्लीकेशन है वो सबमिट हो चुका है, आपका एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर ये है। उसके बाद यहाँ पर है एप्लीकेशन फॉर्म नंबर, तो उसको सबमिट करने की कोई ज़रूरत नहीं, अगर है आपके पास तो कर दीजिए। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए, जिसके नाम से आपने अप्लाई किया था उनका डेट ऑफ बर्थ यहाँ से ईयर सेलेक्ट कर लेना है, जो भी साल में उनका जन्म हुआ है, यहाँ से महीना जो भी मंथ है वो सेलेक्ट कर लेना है और तारीख सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो ये है कैप्चा वो फिल कर देना है, तो मैं फिल कर लेता हूँ। तो कैप्चा बिल्कुल सही सही आपको फिल करना है। ये सब फिल हो चुका है तो आपको उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों ये बता रहा है कि please provide application reference number, application form number और बर्थ डेट। तो वो जो मेरा एप्लीकेशन फॉर्म नंबर था वो बहुत पहले का था, जब मैंने अप्लाई किया था। तो हम मैंने तो आप लोगों को दिखाने के लिए बस ये आपको बताया था कि आप कैसे आप अपना application status check कर सकते हो। वो जो मेरा credit card है वो बहुत पहले डिलीवर हो चुका है, तो एक दो महीना पहले वाला रेफरेंस नंबर से मैं ये स्टेटस नहीं देख सकता हूँ। उसके बाद आप सबमिट पे क्लिक करते तो आपको वहाँ पर दिखाता कि आपका एप्लीकेशन अंडर प्रोसेस में है, तो समझ जाइएगा कि अभी आपके एप्लीकेशन पर काम हो रहा है। अगर बता रहा है कि your application has been declined, तो समझ जाना आप credit card के लिए एलिजिबल नहीं हो, आपका एप्लीकेशन रद्द कर दिया गया है। अगर आपका बताता है कि आपका एप्लीकेशन अप्रूव हो गया है credit card, तो समझ जाना कि आपके एड्रेस पे credit card डिलीवर हो जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह से आप check kar sakte ho अपने credit card का application status. तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये video आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो video को like कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा और video दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलेंगे अगली video में, तब तक के लिए Jai Hind.